महात्मा गांधी जी के तीन बंदर हुआ करते थे, वो संदेश देते थे, मुंह बंद रखते थे, कान बंद रखते थे, आंख बंद रखते थे। स्वर्गीय जयप्रकाश नारायण जी के भी दो बंदर बिहार में हैं, एक लालू जी और एक नीतीश जी, जो आपातकाल के विरोध का उपज है। अगली बैठक होगी कि किसके बेटा को क्या बनाया जाएगा, चूंकि ये बना है पीडीए, पारिवारिक डेवलपमेंट Alliance, ये परिवार को बढ़ाने वाला Alliance बना है, ये पारिवारिक गठबंधन है। ये कलंकित इतिहास था कांग्रेस पार्टी का पूरे देश में, ये भारत के संविधान का दुरुपयोग किया गया था।
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं ek news 24। हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता अरविंद जी हैं। अरविंद जी, 23 जून को हुए बैठक के बाद कयास लगाया जा रहा है कि अगली जो बैठक होगी वो शिमला में होगी सीट शेयरिंग के लेकर के, क्या लगता है आपको?
अगली बैठक होगी कि किसके बेटा को क्या बनाया जाएगा, चूंकि ये बना है पीडीए, पारिवारिक डेवलपमेंट Alliance, ये परिवार को बढ़ाने वाला Alliance बना है। इस Alliance में फारूक अब्दुल्ला के पूरा परिवार हैं, स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू जी के पूरा परिवार हैं, श्री मुलायम सिंह यादव जी के पूरा परिवार हैं, श्री लालू प्रसाद यादव जी के पूरा परिवार हैं, और पूरा बनर्जी परिवार ममता बनर्जी का है, पूरा शिबू सोरेन जी का पूरा परिवार है। ये पारिवारिक गठबंधन है। तो इसमें अगला बैठक जो होगा वो किस तरह का होगा, क्या होगा, ये भविष्य बताएगा। लेकिन जो परिवारवाद के कुछ दल उसमें नहीं हैं, वो एक भी दल उस बैठक में नहीं जाएंगे, इतना मैं जरूर बता सकता हूं।
कुशवाहा समाज की बैठक थी जिसमें उमेश कुशवाहा ने जेडीयू के ही अपने ही सहयोगी दल के एमएलसी जो हैं रामेश्वर महतो, उनको नहीं बुलाया। इसके बाद जो है रामेश्वर महतो बाकायदा हमलावर हो गए उमेश कुशवाहा पे और उन्होंने कहा कि ये पार्टी तोड़ने वाली कार्य है।
ये कौन है उमेश कुशवाहा जी? उमेश कुशवाहा जी कौन है, मैं नहीं जानता हूं, बताइए।
प्रदेश अध्यक्ष हुए जदयू के।
अच्छा, जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश अध्यक्ष हैं। अच्छा, वो एक्चुअली क्या है ना कि इसलिए मैं नहीं जानता हूं कि जदयू में रोज एक बड़े नेता का नाम काट करके, कभी उपेंद्र कुशवाहा जी को हटा करके कोई डमी एक खड़ा कर दिया जाता है उसी कास्ट से, उसी टाइटल को लगा करके। उसी तरह से ये भी डमी है, और जो डमी होते हैं इसी तरह के हरकत और व्यवहार होता है। तो जहाँ तक बात है, ये उनका पार्टी का अलग का मामला है, लेकिन मैं कुशवाहा का नेता भारतीय जनता पार्टी में पूरे बिहार के श्री सम्राट चौधरी जी हैं, श्री उपेंद्र कुशवाहा जी हैं, और लोग हैं कुछ लोग, लेकिन उमेश कुशवाहा जी हाल फिलहाल में नाम सुने हैं कि भी नेता हैं।
उमेश कुशवाहा। अभी अगर देखा जाए तो बिहार की राजनीति में 25 जून की बा, बात आप लोग कर रहे थे कि 25 जून को आपातकाल जो लागू किया गया था उसके लेकर के आप लोगों ने भी दिवस मनाया इसके लेकर के, लेकिन जेडी
और दिवस नहीं मनाए हैं। आपातकाल के लिए हम लोग शोक मनाते हैं, दिवस नहीं है, वो शोक है। कांग्रेस ने कलंकित किया भारत के इतिहास को, जो आपातकाल लागू किया था, और सारे नेताओं को जेल में बंद कर दिया था, मीडिया पर प्रतिबंध लगा दिए गए थे और सारे देश के स्वतंत्र इकाइयां को भंग कर दिया गया था, लोग घर से नहीं निकलते थे। ये कलंकित इतिहास था कांग्रेस पार्टी का पूरे देश में, ये भारत के संविधान का दुरुपयोग किया गया था।
तो आप लोग भी तो कह रहे हैं, जेडीयू भी तो कह रही है कि आप लोग जो है अघोषित आपातकाल लेकर चले आए हैं।
मानसिक विक्षिप्तों पर मैं कुछ बोलना नहीं चाहता हूं। ये पूरा जो है मानसिक विक्षिप्तों के कुछ पार्टियां हैं देश में, उसमें वो हैं। आपातकाल जिसके खिलाफ कुछ, जैसे महात्मा गांधी जी के तीन बंदर हुआ करते थे, वो संदेश देते थे, मुंह बंद रखते थे, कान बंद रखते थे, आंख बंद रखते थे। उसी तरह से कहा जाता था कि स्वर्गीय जयप्रकाश नारायण जी के भी दो बंदर बिहार में हैं, एक लालू जी और एक नीतीश जी, जो आपातकाल के विरोध का उपज है। आज वो दोनों जो हैं बंदरबांत की रोटी खाने के लिए कांग्रेस के जंघा पर बैठ के एक दायां और एक बायां जो रोटी काट करके और पूरा रोटी हड़पने में लगे हुए हैं, जो आज भ्रष्टाचारियों के संरक्षक नीतीश कुमार जी बने हुए हैं, शर्म आनी चाहिए लोगों को और चुल्लू में पानी लेकर के नाक बुड़ा के देखना चाहिए कि कुछ हो रहा है कि नहीं।
ये थे हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता अरविंद जी, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि जो भी लोग अभी वर्तमान स्थिति को अघोषित आपातकाल कह रहे हैं वो लोग बिल्कुल मानसिक रूप से विक्षुब्ध हैं। ऐसे लोगों को कम से कम सत्ता में रहना नहीं चाहिए। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें ek news 24। कैमरामैन रंजीत के साथ मैं मनीष, पटना।